हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों आज हमारा टॉपिक है आतंकवाद। आतंकवाद पर निबंध दोस्तों संपूर्ण रूप से कोई भी तथ्य मैं पीछे नहीं छोड़ने वाला हूँ। शानदार आतंकवाद पर मैंने निबंध बना लिया है। तो दोस्तों आतंकवाद क्या है, इस पर किस प्रकार हम निबंध लिख सकते हैं, तो हर जो भी छोटी बोर्ड एग्जाम है या बड़े से बड़े एग्जाम में भी जो निबंध संग्रह है उसके बारे में पूछा जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले आतंकवाद के कौन से है तथ्य और किस प्रकार लिखना है निबंध, वीडियो को करता हूं शुरू। इससे पहले अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को साथ शेयर कर ले वीडियो की लिंक को। तो निबंध की रूपरेखा होगी सबसे पहली प्रस्तावना, उसके बाद राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समस्याएं, फिर होगी आतंकवाद का मुख्य लक्ष्य, फिर होगा भारत एक विकसित देश, इसके बाद हम बात करेंगे भारत में आतंकवादी हमला, फिर होगा आतंकवाद एक बड़ा राष्ट्रीय मुद्दा, आतंकवाद एक हिंसात्मक कुकृत्य, फिर भारत में ढेर सारी चुनौतियां, आतंकवाद का कोई नियम कानून नहीं, और फिर लास्ट में बात करेंगे निबंध के उपसंहार के बारे में। तो दोस्तों निबंध को अब लिखना कैसा है, ये रहेंगे मेन पॉइंट, इन पर हम करेंगे चर्चाएं। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। आतंकवाद पर निबंध। तो सबसे पहला होगा प्रस्तावना आतंकवाद। आतंकवाद हिंसा का एक ऐसा गैरकानूनी तरीका है जो लोगों को डराने के लिए आतंकवादियों द्वारा किया जाता है या प्रयोग में किया जाता है। यानी कि दोस्तों आतंकवाद एक हिंसा का गैर कानूनी तरीका है जो लोगों को डराने के लिए आतंकवादियों द्वारा ही ये काम किया जाता है। आज आतंकवाद एक सामाजिक मुद्दा बन चुका है। आज इसका इस्तेमाल आम लोग और सरकार को डराने धमकाने के लिए हो रहा है। बहुत आसानी से अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तथा अपनी बात मनवाने के लिए विभिन्न सामाजिक संगठन, राजनीतिक और व्यापारिक उद्योगों के द्वारा आतंकवादियों का इस्तेमाल किया जा रहा है। लोगों का समूह जो आतंकवाद का समर्थन करते हैं उन्हें आतंकवादी कहते हैं। आतंकवादी को परिभाषित करने का आसान नहीं है क्योंकि उन्होंने अपनी जड़ें बहुत गहराई तक जमाई हुई हैं। आतंकवादियों के पास कोई नियम और कानून नहीं होता। ये लोग समाज और देश में आतंक के स्तर को बढ़ाने और उत्पन्न करने के लिए केवल हिंसात्मक गतिविधियों का सहारा लेते हैं। अब बात करते हैं भारत में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समस्याएं आतंकवाद की कौन सी हैं। तो भारत देश में ही नहीं पूरे विश्व के लिए आतंकवाद एक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समस्या बन चुका है। ये बस एक वैश्विक समस्या है।
जिसमें लगभग सभी राष्ट्रों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित किया हुआ है। हालाँकि बहुत से देशों द्वारा आतंकवादियों का सामना करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कुछ लोगों के द्वारा इसे आज भी समर्थन दिया जा रहा है। आम लोगों को किसी भी समस्या खौफनाक तरीके से डराने का एक हिंसात्मक कुकृत्य है ये आतंकवाद। आतंकवादियों के बहुत सारे उद्देश्य होते हैं, जैसे कि समाज में हिंसा के डर को फैलाना, राजनीतिक उद्देश्यों की प्राप्ति करना, कोई शहर को तबाह करना आदि। इसके निशान पर हर वक्त देश का आम नागरिक, नेता, बड़े हस्तियाँ होती हैं, इनके दोस्तों हस्तियों का बड़ा हाथ होता है। अब बात करते हैं आतंकवादियों का मुख्य लक्ष्य क्या होता है। अपने देश की सरकार में अपनी मांगों को पूरा करवाने की आतंकवादियों का मुख्य लक्ष्य होता है। लोगों और सरकार तक अपनी आवाज़ को पहुंचाने के लिए वो किसी को अगवा कर लेते हैं। ऑनलाइन सोशल मीडिया, समाचार पत्र, पत्रिकाओं से संपर्क करते हैं। कई बार आतंकवादी हमले अपने वैचारिक और धार्मिक लक्ष्य को पूरा करने के लिए भी किया जाता है। अब बात करते हैं, भारत एक विकसित देश है, फिर भी आतंकवाद की समस्या क्यों उभर रही है? तो भारत एक विकसित देश है जिसमें पूर्व और वर्तमान में बहुत सारी चुनौतियों का सामना किया है। आतंकवाद उसमें से एक बड़ी राष्ट्रीय समस्या बनी हुई है। भारत ने भूखमरी से होने वाली मृत्यु, अशिक्षा, गरीबी, असमानता, जनसंख्या विस्फोट और आतंकवाद जैसी चुनौतियों का सामना किया है, जिसमें इसका विकास और वृद्धि को बुरी तरह से प्रभावित किया है। आतंकवादियों का कोई धर्म जाति नहीं होती, देश में तबाह करना ही उनका लक्ष्य होता है। धर्म, मातृभूमि और दूसरे गैर तार्किक भावनाओं के उद्देश्यों के लिए आम लोगों और सरकार से लड़ रहा आतंकवाद का एक बड़ा खतरा है। आतंकवादी अपने आप को एक बहादुर सैनिक बताते हैं, हालाँकि वो वास्तव में सैनिक नहीं, अपराधी होते हैं। सच्चे सैनिक कभी भी आम लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाते और वह केवल दुश्मनों से अपने देश को बचाने के लिए लड़ते हैं। वास्तव में असली सैनिक वो होते हैं जो राष्ट्रहित के लिए लड़ते हैं और आतंकवादी राष्ट्रहित के लिए नहीं लड़ते। भारत में आतंकवादियों का हमला। एक राष्ट्र सैनिक अपनी सभी जिम्मेदारियों को समझता है, जबकि एक आतंकवाद किसी भी ऐसा नहीं करता। आतंकवादियों को अपना नाम आतंक शब्द से मिला है। वो जहां जाते हैं अपना आतंक पूरे शहर को तबाह कर देश में विकसित को रो, रोक देते हैं। पूर्व में आतंकवाद केवल कुछ क्षेत्रों तक ही सीमित था, जैसे जम्मू कश्मीर। हालांकि आज के दिनों में लगभग सभी क्षेत्रों में फैल चुका है। खासतौर से भारत में उत्तर पूर्वी इलाकों में हाल ही में भारत के आतंकवादी हमला मुंबई के नरीमन हाउस और ताज होटल में हुआ था, जिसमें कई लोगों ने अपनी जान गंवा दी। यहाँ तक कि देश की अर्थव्यवस्था को भी इस हमले ने हिलाकर रख दिया। अब बात करते हैं आतंकवाद एक राष्ट्रीय मुद्दा। आतंकवाद एक बड़ा राष्ट्रीय मुद्दा है जो देश में आतंक मचाने के लिए मानव दिमाग का इस्तेमाल कर रहा है, लोगों को कमज़ोर बनाने के लिए उन्हें डरा रहा है, जिसमें वो राष्ट्र पर राज कर सकें। इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुलझाने की बहुत आवश्यकता है। इस हमें इसे जड़ से ख़त्म करने के बारे में सोचना होगा तथा कड़ा कदम उठाना होगा। मानव मस्तिष्क में असाधारण आतंक को हटाने के लिए ही इसके साम्राज्य को पूरी तरह से ख़त्म करने के लिए हमें एक मजबूत नीति बनानी चाहिए। आतंकवाद को सकारात्मक परिणामों को पाने के लिए हिंसात्मक तरीका अपनाता है, जिसमें राष्ट्र को बहुत नुकसान का सामना करना पड़ता है। आतंकवाद एक हिंसात्मक कुकृत्य है जिसको अंजाम देने वाले समूह को आतंकवादी कहते हैं। वे बहुत साधारण लोग होते हैं और दूसरे के द्वारा अपने साथ घटित हुए कुछ गलत घटनाओं या कुछ प्राकृतिक आपदाओं के कारण वे किसी तरह से अपने दिमाग पर से अपना नियंत्रण खो देते हैं, जो उनकी इच्छाओं को सामान्य या स्वीकार तरीके से पूरा करने में असक्षम बना देते हैं। धीरे धीरे वो समाज में कुछ बुरे लोगों के प्रभाव में आ जाते हैं, जहां उनकी सभी इच्छाओं को पूरा करने का वादा किया जाता है। वे सभी एक साथ मिलते हैं और एक आतंकवादी समूह बनाते हैं जो कि अपने ही राष्ट्र, समाज और समुदाय से लड़ता है। आतंकवाद देश के सभी युवाओं के विकास और वृद्धि को प्रभावित करता है। ये राष्ट्र को उचित विकास के कई वर्षों पीछे धकेल देता है। अंतर्राष्ट्रीय या सॉरी आतंकवाद देश पर अंग्रेजों की तरह राज कर रहा है, जिसमें हमें फिर से आज़ाद होने की ज़रूरत है। हालांकि ऐसा प्रतीत होता है कि आतंकवाद हमेशा अपनी जड़ों को गहराइयों में फैलाता रहेगा, क्योंकि अपने अनैतिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए राष्ट्र के कुछ अमीर और बड़े लोग अभी भी इसको समर्थन दे रहे हैं। भारत में ढेर सारी चुनौतियाँ, भारत ढेर सारी चुनौतियों का सामना कर रहा है, जैसे गरीबी, जनसंख्या वृद्धि, निरक्षरता, असमानता आदि। फिर भी आतंकवाद इन सबसे ज़्यादा खतरनाक है जो पूरी मानव जाति में प्रभावित कर रहा है। ये बहुत ही डरावनी बीमारी है जो लोगों को मानसिक और बौद्धिक स्तर पर प्रभावित कर रही है। चाहे छोटा देश हो या बड़ा देश, ये दोनों ही जगह चुनौतियों के रूप में हैं तथा आतंक फैलाने के मकसद से तैयार बैठे हैं। अपने कुछ राजनीतिक, धार्मिक या व्यक्तिगत लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए आतंकवाद अर्थात परेशान लोगों के समूह के द्वारा हिंसात्मक तरीके का प्रयोग किया जाता है या प्रयोग आतंकवाद है।
आतंकवाद का कोई नियम या कानून नहीं। आतंकवाद का कोई नियम कानून नहीं होता। वह केवल अपनी मांगों को पूरा करवाने के लिए सरकार के ऊपर दबाव बनाने के साथ ही आतंक को हर जगह फैलाने के लिए निर्दोष लोगों के समूह या समाज पर हमला करते हैं। वे समाज जाति के एक बड़ा खतरा हैं। वे कभी भी अपने दोस्त, परिवार, बच्चों, महिलाओं, बूढ़े लोगों के समझौता नहीं करते। वे केवल लोगों को हानि पहुंचाना चाहते हैं। उनका काम लोगों पर गोलियाँ चलाना, विमानों का अपहरण करना और दूसरी आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम देना इनका लक्ष्य होता है। अब बात करते हैं उपसंहार। कम से कम समय में अपने मुख्य क्षेत्रों या देशों में आतंक फैलाने के लिए आतंकवादी लक्ष्य बनाते हैं। पूर्व में ऐसा माना जाता है कि आतंकवादी गतिविधियाँ केवल जम्मू और कश्मीर तक ही सीमित थी, लेकिन अब ये अपनी जड़ें देश के दूसरे क्षेत्र में भी फैला रहा है। आज देश में अलग अलग नामों के साथ कई सारे आतंकवादी समूह सक्रिय हैं। अपने कार्य के अनुसार राजनीतिक और आपराधिक आतंकवाद के दो मुख्य प्रकार हैं। कुछ खास लक्ष्यों को पूरा करने के लिए प्रतिष्ठित लोगों का समूह है, ये आतंकवाद है। विभिन्न उद्देश्यों को पूरा करने के लिए एक से ज़्यादा आतंकवादी समूह प्रशिक्षण किए जाते हैं। ये एक बीमारी की तरह है जो नियमित तौर पर फैल रही है और इसे जल्द से जल्द रोकने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, उपसंहार के साथ आतंकवाद का जो ये निबंध है आज ये पूरा होता है। और चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक they दीजिए, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और बाकी सभी निबंध हमारे चैनल पर उपलब्ध करवाए गए हैं और करवा ही दिए जाएंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही और आपका जो जल्द से जल्द टॉपिक का जो निबंध चाहिए हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। आपकी जो जो भी मांग होगी वो निबंध की वो आपको पूरी करवा दी जाएगी।